दोस्तों, अगर आप यूज़ करते हो redmi a2 plus का फ़ोन और आप अपने फ़ोन में जो भी call recording करते हैं वो file कहाँ पे जाती है आप उसको सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि जो भी call recording की फाइलें होती हैं वो फाइलें कहाँ पे जाती हैं। अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहिए। सबसे पहले आपको अपना जो है फ़ोन डायलर ओपन करना है जिससे आप कॉल करते हैं। फ़ोन डायलर ओपन करने के बाद जिस नंबर की आपको call recording चाहिए उस नंबर पे आपको क्लिक करना है। यही तरीका है दोस्तों, सिर्फ एक ही तरीका है। यहाँ पे उस नंबर पे क्लिक करेंगे, सबसे लेटेस्ट रिकॉर्डिंग आप यहाँ से प्ले कर सकते हैं, इसको डिलीट कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस नंबर की सारी रिकॉर्डिंग हमें चाहिए तो इस नंबर पे हम क्लिक करेंगे, हिस्ट्री का ऑप्शन देगा, यहाँ आप देख सकते हो हिस्ट्री के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। हिस्ट्री के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद इसकी हिस्ट्री खुल जाती है इस नंबर की। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिसन टू रिकॉर्डिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके रिकॉर्डिंग आप सुन सकते हैं। आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। लिसन टू रिकॉर्डिंग ऑप्शन तभी मिलेगा जब आपने कॉल को रिकॉर्ड किया है। तो इस तरीके से आप रिकॉर्डिंग देख सकते हो।